नमस्कार किसान साथियों, आज हम बात करेंगे भाई जो छोटे पौधे हैं एप्पल बेर में जिन्होंने लेट प्लांटेशन किया है, जिनके पौधे लगभग तीन फीट, चार फीट या पाँच फीट के पौधे हैं, तो उसको हम किस तरह से सपोर्ट दें। यानी कि जो बंधाई का जो तरीका है, बड़े पौधे पर तो साइड में बांस लगा के रस्सी से बांध सकते हैं, वो हमारी वीडियो में आपने देखा होगा भाई कैसे बंधाई करते हैं। लेकिन छोटे पौधे को हम उस तरीके से नहीं बांध पाते, क्योंकि किसी कोई पौधा तीन फीट का है, कोई चार का है, कोई पाँच फीट का है। स्टार्टिंग में जब नई प्लांटेशन होती है तो इस तरह की समस्या आती है, तो उससे बंधाई का जो तरीका है किस तरीके से करें, तो सबसे बेस्ट तरीका ये होता है, जैसे अभी ये पौधा है, ये देखिए, और पौधे के साथ आपने बांस गाड़ देना है और बांस को गाड़ के और इस तरह से जिस साइड आपका पौधा झुक रहा हो उसके अपोजिट आपने बांस गाड़ना है। जैसे अभी हमारा ये पौधा इस तरफ झुक रहा था तो हमने बांस को इस तरफ गाड़ दिया, इधर ये इधर बांस गाड़ दिया, उस तरफ हमारा पौधा झुक रहा था। तो जहां आपका पौधा जो झुकाव है उसका अपोजिट बांस गाड़ेंगे, अपोजिट बांस गाड़ के इस तरह से रस्सी बांधेंगे। ये रस्सी है, रस्सी को इस तरह से ये यहाँ पर आठ का जैसे ये बन रहा है, इस तरह से इस पर कैंची वाली गांठ जिसको बोलते हैं, कैंची वाली गांठ लगा के इस तरह से फिर जब ये अपना बांस जो होता है, बांस पे अच्छी तरह से इसको टाइट कर देंगे। अगर आपकी शाखा एक शाखा है नीचे से तो एक ही बांस काम कर देगा। अगर आपकी शाखा दो या तीन है और वो तीनों अलग-अलग साइड में जा रही हैं तो मजबूत वाला बांस लगा के और तीनों शाखों को या दो शाखाएं जो भी हैं उनको इसी तरह से उस बांस पे बांध दे। और जैसे ये छोटी शाखाएं हैं, इसी शाखा में जो निकलती हैं, जैसे सपोज करो ये हमारी शाखा, इस शाखा में ये शाखा इधर निकल रही है, ये वाली इधर निकल रही है, तो इसको हम क्या करेंगे, जैसे इस पर फल का जोर होगा तो ये नीचे टिक जाती है, तो इसको भी हम यहाँ से रस्सी यहाँ से रस्सी लेके या भी सूतली भी ले सकते हैं और इसको भी हम इस तरह से, जैसे ये है, इस तरह से इसको इस बाँस के साथ इस तरह से हम इसको भी बाँध देंगे। तो जब हमारा फल आएगा तो इसमें किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होगी, ना आपकी टहनी टूटेगी। हमेशा ध्यान रखें, जब भी आपका किसी साइड झुकाव हो, मान लीजिए पूर्व में झुकाव हो तो पश्चिम साइड, अगर पश्चिम साइड में झुकाव हो तो पूर्व साइड अपोजिट बाँस लगाएँ। जैसे ही बाँस लगाएँगे, बाँस को अच्छी तरह से गाड़ लें हथौड़े वगैरह से, और उसको आप फिर बाँध दें। तो इस तरह से आपका पौधा सेफ होगा। दूसरा क्या है, अगर आपने नीचे मिट्टी नहीं लगा रखी है तो नीचे जब आप बंधाई करें, बंधाई करने के तुरंत बाद नीचे यहाँ पर तने के पास यहाँ पर भी आप मिट्टी लगा दें। जैसे अभी हमने मिट्टी लगा रखी है, लेकिन थोड़ी मात्रा मिट्टी है, इस पर अभी हम और ज़्यादा मिट्टी लगाएँगे, ताकि कभी भी जैसे भी आगे आने वाले समय में जब हमारे पौधे पे जैसे जैसे फ्रूट बनने लगेगा तो वज़न बढ़ेगा, तो जिससे हमारा पौधा डैमेज नहीं होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, क्योंकि कई किसानों के कमेंट आ रहे थे जी हमारे पौधे छोटे उसको कैसे बांधें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय माता दी।